Hello everyone, I am Bhavna and you are watching Bhawna Education Diary. तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो पीजी कोर्सेज़ के एडमिशन को लेके बहुत ज़्यादा ही अनसर्टेनिटी सी बनी थी, तो यहाँ पे नोटिस आप सभी को जिन्होंने पीजी का एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है या मेरिट बेस पे एडमिशन के लिए फॉर्म भरा था, सभी को ईमेल में यहाँ पे कुछ गाइडलाइंस दी गई हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो एलएलबी कोर्सेज़ हैं उनकी काउंसलिंग जो है 18 तारीख से नहीं हो रही है। ये मतलब जैसे सबको उम्मीद थी कि होनी चाहिए लेकिन नहीं हो रही है। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगी कि काउंसलिंग किस तरह से होगी और किन किन कोर्सेज़ के यहाँ पे हो रही है। तो यहाँ पे सबसे पहले एक इम्पॉर्टेंट बात ये है कि I hope अब तक आप सभी ने मार्क्स अपडेट कर लिए होंगे। तो जैसे बिहार में इलेक्शन था तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स मार्क्स अपडेट, उनके पेपर ही नहीं हुए हैं बिहार की यूनिवर्सिटीज़ के। तो इस तरह से काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ का रिज़ल्ट भी नहीं आया है, तो उसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जिन स्टूडेंट्स का रिज़ल्ट आ चुका है वो अपने मार्क्स अपडेट करें और उसमें आपको जो है फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर तीनों ईयर के भी करने हैं और एग्रीगेट भी करने हैं। और जो आप मार्क्स अपडेट करोगे एग्रीगेट वो परसेंटेज पे करने हैं आपको, अपना सीजीपीए नहीं करना है। और परसेंटेज यहाँ पे आपको राउंड ऑफ नहीं करना है। जैसे कि मान लीजिए अगर आपके 75.25 या कुछ भी आ रहा है तो आप उसको राउंड ऑफ नहीं करेंगे। जो परसेंटेज निकाल के आ रही है, मान लीजिए कि 75.254 समथिंग कुछ आ रहा है, तो आपको डेसिमल के बाद दो डिजिट लिखनी है, 75.25। तो यहाँ पे आपको अपने मार्क्स अपडेट करने हैं तीनों साल के। और इसी के साथ अगर आप यूजी कोर्सेज़ के लिए अपडेट कर रहे हैं तो जिनका यूजी कोर्सेज़ का एंट्रेंस बेस्ड है तो आपको 12th के अपने 5 सब्जेक्ट के एडिशनल सब्जेक्ट के मार्क्स नहीं, 5 सब्जेक्ट के मार्क्स जो हैं उनका एग्रीगेट आपको यहाँ पे डालना है और वो परसेंटेज डालनी है, मार्क्स नहीं डालने। तो उसी के हिसाब से यहाँ पे जो है अब कट ऑफ कल आएगी। तो यहाँ पे ये नोटिस पहले अगर हम इसको देखें क्लियरली ये कह रहा है कि जितने भी एलिजिबल एप्लीकेंट्स हैं पीजी कोर्सेज़ के लिए उनके एडमिशन मेरिट और एंट्रेंस बेसिस दोनों के 18 तारीख से शुरू हो रहे हैं। और यहाँ पे जो है ये किस तरीके से दोनों ही कोर्सेज़ के होंगे। और इसी में यहाँ पे अगर हम देखें कि जिनका यहाँ पे क्लियरली गाइडलाइंस दी गई हैं कि जिनका भी रिज़ल्ट नहीं आया है वो वेट करें। और इसके साथ ही काउंसलिंग पूरी तरह से ऑनलाइन ही होगी, इसमें ऑफलाइन के कोई चांसेस नहीं हैं, क्योंकि जिस तरह से यूजी कोर्सेज़ की जो है वो सक्सेसफुल हो रही है काउंसलिंग, तो पीजी कोर्सेज़ में भी कोई दिक्कत आने के चांसेस नहीं हैं।
तो यहाँ पे आपको एक और इम्पॉर्टेंट बात बता दूँ, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की जो क्वेरी रहती है वो ये है कि अंडरटेकिंग क्या होती है, अंडरटेकिंग के लिए क्या करना है। तो अंडरटेकिंग जो है आपको 1 वीक की मैक्सिमम कोर्सेज में ग्रांट होती है, लेकिन डिपेंड करता है कि किस चीज़ की आप अंडरटेकिंग दे रहे हो। तो यहाँ पे आप कोशिश करो कि जितने आपके डॉक्यूमेंट्स हैं सारे पूरे रखो। इन केस कोई डॉक्यूमेंट अधूरा भी है तो आपको क्या करना है कि उसके लिए आप अंडरटेकिंग दे सकते हो, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अंडरटेकिंग के लिए आपको फॉर्म जो है DU की वेबसाइट पे अवेलेबल होता है। आपको जिस भी मान लीजिए आपकी प्रोविजनल डिग्री नहीं आई है अभी तक, तो आप जो है प्रोविजनल डिग्री पे के अंडरटेकिंग देंगे और उसमें अपना साइन कर देंगे कि आप इतने टाइम तक, गिवन टाइम तक अपनी जो है वो अपने डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करा देंगे। डॉक्यूमेंट्स आपको नहीं पता कौन से लगने हैं तो इस पर वीडियो भी है और कम्युनिटी टैब में मैंने एक पिक्चर जो है, एक फ़ोटो वो भी अपलोड की थी। तो यहाँ पे जैसे कि आपको क्या करना है कि जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे हैं जो आपको एडमिशन से पहले ही पता चलेंगे, जब DU जो है अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड कर देगी। जैसे कि उसमें एंटी रैगिंग होगा और यहाँ पे सेक्सुअल हैरेसमेंट, ऐसे कुछ एफिडेविट करके हैं, तो आपको उनके लिए अभी परेशान नहीं होना है। और एक और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो एंटी रैगिंग का सर्टिफिकेट यहाँ एफिडेविट बनेगा वो दो तरह से होता है। एक तो यूनिवर्सिटी अपलोड करती है और दूसरी अनम मूवमेंट करके एक वेबसाइट है, उस वेबसाइट से जो एंटी रैगिंग का एफिडेविट बनता है वो भी वैलिड होता है। आपको उसके लिए कुछ नहीं करना होता, उस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी, आपको सिर्फ वो फिल करके उसके जो भी आप फिल करोगे उसका प्रिंट आउट लगाना होता है। अभी यहाँ पे बात करते हैं किन कोर्सेज़ की जो है लिस्ट आ गई है। इन्हीं कोर्सेज़ के एडमिशन कल से स्टार्ट होंगे और यहाँ पे कट ऑफ जो है आने के बाद उसके बाद आपको अपने डॉक्यूमेंट्स ऑनलाइन अपलोड करने हैं आपके पोर्टल पे। सारी डिटेल आपके पोर्टल पे आ जाएगी। जैसे कि आपने अभी देखा कि आपके पास ईमेल आया होगा, ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट्स के पास आ गया होगा, जिनके पास नहीं आया है उनके पास भी आ जाएगा। तो यहाँ पे ये इन कोर्सेज़ को क्लियरली विजिबल है, आप यहाँ देख सकते हैं। सिर्फ इन्हीं कोर्सेज़ के एडमिशन जो हैं वो कल से स्टार्ट होंगे। जिन कोर्सेज़ के एडमिशन अभी नहीं हो रहे हैं, जिनके नाम इसमें नहीं हैं, उनके भी जल्द ही स्टार्ट हो जाएंगे। उसके लिए आप परेशान मत होइए और कोशिश कीजिए अपने डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो पूरे रखें। और काउंसलिंग पूरी तरह से ऑनलाइन है, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए आपको कंफ्यूज भी नहीं होना है। और यहाँ पे अभी देखते हैं कल किस तरीके से ऑनलाइन सारा होगा, आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। यहाँ पे कुछ सिंपली गाइडलाइंस दी गई हैं और यहाँ पे कुछ चीज़ और भी बताई गई है कि मान लीजिए कि अगर टाई होता है एंट्रेंस टेस्ट मार्क्स में, तो जैसे मान लीजिए कि एक सीट खाली है और दो स्टूडेंट्स के से हमें एक ही स्टूडेंट रखना है और दो स्टूडेंट सेम मार्क्स पे हैं या तीन हैं, तो यहाँ पे क्या किया जाएगा, उनके पहले तो कैंडिडेट्स की क्या देखी जाएगी, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखा जाएगा, फाइनल ईयर के मार्क्स देखे जाएंगे, उनके मार्क्स के बेसिस पे उनको क्या किया जाएगा, वो उनको एडमिशन दिया जाएगा। तो यहाँ पे यही है, आपको अपने पोर्टल पे विजिट करना है और मेरिट बेस्ड के लिए यही है। अभी भी पोर्टल ओपन है, अगर आपने अपने जो है मार्क्स अपडेट नहीं करे हैं, आप अभी भी अपने मार्क्स अपडेट कर सकते हैं। और क्योंकि कल आ रही है मेरिट, तो इसके लिए आपको तैयार रहना है। हो जिनकी कोर्सेज़ की कट ऑफ अभी तक नहीं आई है, उन कोर्सेज़ की कट ऑफ जो है वो रात तक आ जाएगी, या कई बार ऐसा होता है कि मान लीजिए 18 को जैसे कि कट ऑफ का फर्स्ट डे है, तो 18 की मॉर्निंग में कट ऑफ आए, ऐसा भी हो सकता है। तो यहाँ पे आपको अपने मार्क्स को देख के थोड़ा ये है कि जिन स्टूडेंट्स के अच्छे हैं वो तो तैयार करके रखेंगे, जिनका मार्जिन पे है आप भी तैयार करके रखिए, क्योंकि यहाँ पे जैसे दिखाया गया था शेड्यूल में कि शेड्यूल भी हमने कम्युनिटी टैब में डाला हुआ है। अगर आपको नहीं पता है तो आप कम्युनिटी टैब में जाके स्क्रॉल करके देख सकते हैं, नीचे होगा। तो वहाँ पे आपको जैसे 3 दिन का टाइम मिलता है और जो फ़ीस है आपकी, फ़ीस आपकी ऑनलाइन सबमिट होती है। तो 3 दिन सिर्फ काउंसलिंग के होते हैं, उसके बाद जिसकी काउंसलिंग पूरी होती जाती है, फ़ीस का ऑप्शन तभी आता है जब आपके सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हो जाते हैं। तो जब सब कुछ अच्छे से सबमिट हो जाता है और उसके बाद फ़ीस का जब आपका पोर्टल आता, फ़ीस जो है ओपन हो जाता है, फ़ीस पोर्टल, तो जब आप फ़ीस भरेंगे, फ़ीस ये ध्यान रखिए डॉक्यूमेंट्स पूरे सारे सही होने के बाद ही होगी। और डॉक्यूमेंट्स आप जो भी अपलोड करें, जिनकी फ़ोटोकॉपी भी आप अपलोड करें, वो सेल्फ अटेस्ट ज़रूर करें, उस पर अपना साइन और आप जो है अपनी डेट ज़रूर डालें। और इसके बाद जब आप फ़ीस पे करेंगे, फ़ीस पे करने के बाद ही आपकी जो है यहाँ पे एडमिशन आपका कंफर्म होता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट इशू ये है कि जिन स्टूडेंट्स का रिज़ल्ट नहीं आया, इन केस उनकी काउंसलिंग जैसे हो जाती है, तो काउंसलिंग होने के बाद यहाँ पे जब तक आप अपने रिज़ल्ट, अपने मार्क्स अपडेट नहीं करेंगे, तब तक आपका एडमिशन प्रोविजनल एडमिशन होता है, आपका एडमिशन कंफर्म नहीं होगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपका एडमिशन नहीं देंगे, एडमिशन आपका प्रोविजनल आपको मिल जाएगा, उसके लिए परेशान मत होइए। अगर एग्ज़ाम्स भी नहीं हुए हैं कोई बात नहीं, अपने पिछले मार्क्स के बेसिस पे आपको अभी प्रोविजनल एडमिशन दे दिया जाएगा, होल्ड पे रखा जाएगा आपके एडमिशन को, जैसे ही सब हो जाएगा फिर आपका एडमिशन कंफर्म कर देंगे। तो बाकी जैसे जो भी अपडेट आएगी आपको यहाँ अपडेट करते रहेंगे। Stay tune with us and thank you.